नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे पेड़ पौधे हैं जिनका प्रयोग तंत्र क्रियाओं में होता है, जिनका प्रयोग आयुर्वेद में होता है और साथ ही सकारात्मक ऊर्जा घर में वापस लाने के लिए भी होता है। लेकिन आज हम जिस पौधे की बात करेंगे, इस पौधे की खासियत ये है कि ये संजीवनी बूटी की तरह काम करता है। यानी इस पौधे में बहुत सारे गुण हैं। तो ये गुण आयुर्वेदिक भी हैं और कुछ खास चमत्कारी गुण लिए हुए ये पौधा आपके आसपास ज़रूर मिल जाएगा। इस पौधे की पहचान करना बहुत ही आसान है। ये पौधा आपने देखा होगा, ज़मीन में बिल्कुल से नीचे में लंबे लंबे पत्ते होते हैं और इसमें इस पौधे के बीच से एक डंडा नुमा यानी डंठल नुमा एक निकलती है डाल और उसमें एक फूल खिलता है, जिस फूल की पंखुड़ी पीले रंग की होती है। इस पौधे की यही पहचान है। पौधा होगा नीचे, लेकिन उसमें से बहुत सारे डंठल निकलेंगे, यानी डंडी नुमा निकलेगा और उसमें ही पुष्प लगते हैं। तो इसकी इसी खासियत की वजह से इस पौधे के बारे में आयुर्वेद में बहुत सारे चमत्कारिक उपयोग बताए गए हैं। तो आज हम आपको इस पौधे के कुछ खास गुणों के बारे में बताएंगे। देखिए, सबसे पहली बात तो इस पौधे की सब्जी बनाई जाती है, यानी कि पत्तों की साग बनाकर खाते हैं अक्सर जो तराई पहाड़ी एरिया में लोग रहते हैं वो लोग, ताकि लंबी उम्र प्राप्त हो, स्वास्थ्य अच्छा रहे और उनका ब्लड सर्कुलेशन जो होता है वो अच्छा रहे और साथ ही इससे हार्ट की किसी भी तरह की समस्या ना हो, खासकर कोलेस्ट्रॉल वगैरह की समस्या में ये बहुत रामबाण का काम करता है। इस पौधे में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट भी गुण हैं। ये जमा रखता है शरीर को, स्किन को, आपके फेस को। कहने का तात्पर्य आप जवान रहते हैं इस पौधे को अगर आपने सही तरीके से इस्तेमाल किया तो। इसके पत्तों का जब आप साग बनाकर खाते हैं तो शरीर की बहुत सारी जो विटामिन होती हैं, मिनरल्स होते हैं, वो सभी चीज़ों की पूर्ति होती है। इसमें बहुत सारे गुण हैं। इस पौधे का नाम है गोजीभा। गाय की जीभ की तरह दिखने के कारण इसका नाम गोजीभा है। इस पौधे के बारे में आपको विस्तार से आज हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि अगर आपके आसपास है तो कई बार लोग खरपतवार समझ कर इसको फेंक देते हैं। क्या आपको पता है रक्त में जमा जो कोलेस्ट्रॉल ये वसा होता है, जो गाढ़ा खून हो जाता है जिसको हम कोलेस्ट्रॉल कहते हैं, जो आपके रक्त की परेशानी है, जो हार्ट की समस्या है, उसको समाप्त करने के लिए ये सबसे ज़्यादा कारगर है। इस पौधे के गुण बहुत हैं और इसके अगर आपके आसपास मिलता है, आप सही तरीके से पहचान ले, फिर इसका आप साग बनाकर खाइए। यकीन मानिए एक दो दिन में ही आपको फ़र्क महसूस होगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।